ये जो 7th chapter है ना, तो मैंने आपको बताया था कि जो प्रोसेसेस हैं, अब इससे पहले भी हम प्रोसेसेस ही पढ़ रहे थे। एक जो चैप्टर 6 में हमने पढ़ा था समन को और वारंट को, है ना। अब क्या है कि कुछ और प्रोसेसेस हैं, खास तौर से जब आप सेक्शन 70 पढ़ रहे थे ना, तो 70 के क्लॉज 1 में ही अब आपने ये पढ़ा था कि ये किस किस चीज के लिए निकाले जाते हैं, वारंट किसके लिए निकाल रहे हैं। तो उसमें ये भी पढ़ा था कि किसी चीज को पेश करने के लिए भी निकालते हैं। तो किसी चीज को पेश करने के लिए मान लो वारंट निकाला गया है, तो उसके लिए एक पोर्शन है इसमें चैप्टर 7 में, ठीक। चीजों को तलाश करने के लिए भी वारंट निकाला जा सकता है, तो चीजों की तलाश के लिए एक पोर्शन है इसमें। फिर दो पोर्शन लिख दिए, उस पोर्शन के बाद तीसरा पोर्शन लिखा है जनरल प्रोविजंस है। मतलब चैप्टर 7 के तीन हिस्से हो गए। एक तो किसके लिए, to produce the things, to produce the documents, पेश करने वाली जो चीजें हैं उसके लिए वारंट जारी कर दिया। दूसरा क्या है, तलाशी के लिए वारंट जारी कर दिया। और तीसरा हिस्सा क्या है, एक जनरल प्रोविजन है इन दोनों के संबंध में, ठीक है। इस तरह जैसे जनरल प्रोविजन का मतलब जैसे सेक्शन 100 है, सेक्शन 100 में दे रखा है कि भाई कोई सर्च हो रही है तो कैसे कैसे करेंगे, घर में घुसेंगे, वहां कोई महिला है तो उससे कहेंगे देख तो आप घूंघट वगैरह करती हो इसलिए तुम ये घर छोड़, उसमें उस कमरे को छोड़ के जाओ, चली जाओ बाहर चले, ये सब बातें जनरल प्रोविजन के तौर पे लिखी हुई हैं। कहाँ लिखी हुई है? नहीं, पूरा चैप्टर है, तीन हिस्से हैं इसके चैप्टर के, चैप्टर 7 के तीन हिस्से। पहला चीजों को पेश करना, दूसरा तलाशी, और तीसरा सामान्य नियम है। ऐसे करके तीन हिस्सों में चैप्टर। तो एक तरह से क्या है, चैप्टर 6 का ही आगे का हिस्सा है, चैप्टर 6 का ही आगे का हिस्सा है। अब ये तलाशी कब कर रहे हो इस पर डिपेंड करता है, इन्वेस्टिगेशन में कर सकते हो या कोई ट्रायल चल रही है तब उसमें भी हो सकता है, कोई भी चीज हो सकती है उस स्थिति में हो सकता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले चीजों को पेश करने वाला हिस्सा देखिए आप एक बार। देखो 91, 92 ये दो सेक्शन दे रखे हैं। देखो क्या है, जो सेक्शन 91 है ना, सेक्शन 91 आप देखोगे कि सब 91 का बात नहीं भाई, बात नहीं। जैसे 91 का आदेश कर दिया, कौन अधिकारी भी कर सकता है। मान लो कोई SHO है, कोई थानेदार है कि आप अपने डॉक्यूमेंट पेश करो, अन्वेषण कर रहा है, कोई इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, उसने कहा कि 91 का, तो यहाँ पर समन कौन जारी कर रहा है? 91 का समन पुलिस अधिकारी कर रहा है, कोई मजिस्ट्रेट कर सकता है, कोई कोर्ट कर सकती है। तो 91 क्या है? व्यापक है, किसी भी डॉक्यूमेंट के लिए ये सारों को, अधिकारियों को, मजिस्ट्रेटों को, कोर्ट्स को, सबको पावर दे रखी है, इन्वेस्टिगेशन में, ट्रायल में, सबको। तो 91 एक लाइन में ही आपको ध्यान आना चाहिए कि कौन कौन को पावर है। तो यहाँ ध्यान रखना है, ऑफिसर्स भी है। आपसे ऑब्जेक्टिव में सिर्फ ये है कि 91 में कोई भी चीज हो, कोई भी डॉक्यूमेंट हो पेश करने के लिए, जैसे मान लो एक आदमी के पास, जैसे इलेक्शन चल रहे हैं, चुनाव आयोग ने कह दिया कि पूरे देश भर के सारे लोगों के पास, जिन जिनके पास अपनी अपनी बंदूक है, पिस्टल है, जमा कराओ। तो जमा कराओ तो क्या करेगा SHO? 91 का सामान भेज देगा उसको, भैया ले आओ, आपकी ये चुनाव आयोग की आदेश आया है, इसलिए ये सब यहाँ जमा करा दो। कोर्ट को लगे ये चीज पेश करो, तो कोई मना नहीं कर सकता, ये सबको पेश करना होगा। ये 91 है, पढ़ लिया? देखो जो 91 में पढ़ा आपने, तो 91 में पुलिस अधिकारियों को, इनको सबको क्या थी प्रोविजन, सभी को ये पावर थी, है ना। यहाँ क्या किया, एक सेक्शन और बनाया उन्होंने 92, दोनों में ही टू प्रोड्यूस के लिए वारंट है दोनों में। लेकिन 92 में क्या किया कि ये जो चीजें डाक से भेजी जा रही हैं, डाक घर में है, पोस्ट ऑफिस में है, उनको हर एक आदमी नहीं मंगा सकता। उनको पुलिस वाले को ये नहीं, डाक वाले को क्या भाई हमें 91 का नोटिस समन दिया है मैंने और इन्हें पेश करो, नहीं नहीं, वो पेश नहीं करा सकते आप। इसके लिए क्या किया, चार अधिकारियों को दिया, एक तो CGM को दिया ये पावर, एक सेशन जज को दिया, एक इन्होंने DM को दिया और एक इन्होंने हाई कोर्ट को दिया। इनको ही ये पावर के डाकघर से कोई भी चीज मंगा सकते हो, ये 92 में केवल इनको है। अब एक और चीज है, मान लो आप मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हैं तो JM है, JM को क्या है कि भाई जब तक इनसे आदेश आ जाएगा लेकिन अभी रखे रखो, या SP है, पुलिस अधीक्षक है, है ना, तो इनको ये पावर दे रखी है कि ये चीजों को रुकवा सकते हैं। सुपरिंटेंडेंट को कहेंगे भाई साहब इसको रोके रखना, ये पोस्टल मतलब ये डाक आगे मत भेजना, क्योंकि हम सीजीएम साहब का या सेशन जज साहब का या डीएम साहब का या हाई कोर्ट का आदेश लेकर आ रहे हैं। तो वो वहां स्टॉप रखेगा, रखेगा अपने डाकघर में, देगा नहीं, देगा तो सिर्फ इनके आदेश पर। समझ में आ गया 92? तो 91 में भी और 91 92 दोनों ही समझ में आ गए होंगे। सिंपली आप 91 में कोई भी आदमी को दे रखा है और 92 में केवल जो डाकघर के दस्तावेज हैं उन्हें कराने के लिए। सबके समझ में आ गया? नो इश्यू, दोनों पढ़ लो, इसको भी पढ़ डालो, 92 पढ़ लो, 92 जस्ट पढ़ो जल्दी। ये बता रखा है 93 में, 93 पढ़ो। सर्च कब करेंगे तो वो कहता है कि भाई 91 92 के आदेशों की पालना नहीं की। मान लो जैसे डाकघर का अधिकारी है वो नहीं भेज रहा है, 92 कर दिया तो भी नहीं कर रहा आदेश की पालना, तो क्या करेंगे, सर्च वारंट जारी कर देंगे, डाकघर की भी सर्च हो जाएगी। 93 में तो आपने ये पढ़ लिया, अब बचे 94 से सेक्शन। इसमें क्या किया इन्होंने, अलग अलग चीजों में अलग अलग, जैसे चुराई हुई कोई स्टोलन प्रॉपर्टी है, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बता रहा था, तो उसमें क्या करते हैं, जैसे भाई इंस्टीट्यूट में करना है तो वो 94 का सर्च वारंट जारी होता है। कौन से सेक्शन का? 94 का सर्च वारंट जारी होता है। खास तौर से ये पता लगे भाई वहां संदिग्ध वस्तुएं पड़ी हैं, चुराई हुई संपत्ति पड़ी हुई है, इस तरह की चीजें हो तो वो 94 का करते हैं ना। 93 में तो कोई दिक्कत ही नहीं थी, ये तो सिर्फ एक सिद्धांत बताता है कब करेंगे। 94 में जो सर्च वारंट जारी करते हैं तो ये सारे के सारे मजिस्ट्रेट्स को पावर है, एसडीएम को पावर है, डीएम को पावर है, सेशन जज को पावर है, इन सबको पावर है। आपके जो कंफ्यूजन की जो स्थिति थी ना, डाक तार वाले में ध्यान रखना बस, कौन से वाला 92 में, 92 बताया था ना, उसमें ही ध्यान रखना उसकी। बाकी मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास को सारी पावर है, एसडीएम को है, डीएम को है, सेशन जज को है, ये सबको पावर है सर्च वारंट जारी करने की। आपने देखा है ना कई बार ईडी आ गई, ईडी की कार्रवाई, अरे यार छापा पड़ गया, वो सब 94 में ही है। अब आप ये सोचते हो कि 94 में ये लेके किससे आते हैं पावर, तो होता क्या है, अपने ही अधिकारी से लेकर आते हैं।
इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं ना वो, जैसे कोई अपराध हो रहा है तो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, तो वो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं तो कोर्ट से लेकर आएंगे। जैसे आपको ध्यान आ रहा है मैंने एक सेक्शन बताया, सेक्शन 55 सेमी वारंट है ना, तो वो अपने नीचे ऊपर का अधिकारी नीचे के अधिकारियों को अधिकृत कर देता है, जाओ। अब करनी सर्च है तो सर्च करनी है तो फिर ये इनमें से किसी के, अब ये तो सरकार के अधिकारी हैं, मान लो जैसे ईडी, आपने देखा ना यहाँ ईडी आई, तो उनके पास कहाँ से आया, तो उसी ईडी के एक्ट में ही लिख रहे हैं कुछ प्रोविजंस, इनमें उन्हें इस तरह की तलाशी और ये सब चीजें डिमांड करने का। तो वहां जब डिमांड करते हैं, जैसे पूछताछ करते हैं ना कि लाओ पूछताछ हो रही है ये दस्तावेज पेश करो, तो वो तो करते हैं 91 में। कौन से सेक्शन में करते हैं? 91 का के साथ ये आप उपलब्ध कराओ। कोई कहे जैसे लाओ जी आप अपना मोबाइल दो, मोबाइल जब्त करते हैं ना, तो सबके लिए डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा, तो वो लिख के देना पड़ेगा, लो जी 91 का वारंट, सॉरी समन लो 91 का और मेरे को अपना मोबाइल दो, इस मोबाइल को हम जब्त करेंगे। तो वो 91 में का। अब 94 में क्या है कि 94 में आपके घर की तलाशी लेनी है जी, ऐसा है आगे घर, अब कैसे आओगे घर आगे, तो वो कहती है हमारे पास वारंट है, आपके घर में तलाशी लेनी है। केजरीवाल जी के घर पहुंच गए, दिखाओ कहाँ कहाँ क्या क्या है, सूटकेस ये दिखाओ वो दिखाओ, निकला कुछ नहीं, लेकिन गए कहाँ इस सेक्शन से 94। समझ में आ गया? देखो ये नेताओं के उनके सबके नाम इसलिए बताता हूँ कि ये याद रह जाए, याद रह जाए। काम क्रिमिनल प्रोसीजर कोड पढ़ रहे हैं ना, तो क्रिमिनल दूसरे जो एक्ट हैं, दूसरे एक्ट्स हैं, उनमें थोड़ी काम आएगा, उनके लिए उनमें प्रोसीजर दिया हुआ है, प्रोसीजर यही है। तो यहाँ पर लिख दिया जैसे ये तो होंगे ही होंगे, फिर इनका अधिकारी और डाल दिया जैसे 91 में थे। अब देखो एक 95 है, 95 और 96 एक साथ ही पढ़ने चाहिए, 95 और 96। जैसे ये है ना पब्लिकेशंस, पब्लिकेशन समझते हो? पब्लिकेशन का मतलब जैसे अखबार छपता है ये भी पब्लिकेशन है, कोई मैगजीन निकाल रहा है ये भी पब्लिकेशन है, कोई किताब छाप रहा है ये भी पब्लिकेशन, सब पब्लिकेशन है। तो इन पब्लिकेशंस में मान लो कोई ऐसी किताब छप गई कि साहब ये धर्मांतरण विरोधी या धर्मांतरण वाली किताब है, या ऐसी किताब है जो दो पक्षों में लड़ाई करा देगी, या ऐसा न्यूज़पेपर है इसमें ऐसी खबरें छप रही हैं, तो इनमें सब में आए तो इसमें क्या बड़ा सेंसिटिव मामला है। क्यों? क्योंकि प्रकाशन को रोकने का मतलब है कि फंडामेंटल राइट का वायलेशन। जानना मूल एक अधिकार है, जानना मूल अधिकार है, फंडामेंटल राइट है जानना, राइट टू नो। देखो आर्टिकल 19 में थोड़ा याद है क्या आपको? आर्टिकल 19 क्लॉज 1A है, freedom of speech and expression. अरे आप स्पीच तभी तो दोगे जब आपको कुछ कान में डाला जाएगा। बस जानने वाला अधिकार क्यों आया? आप बोल इसलिए रहे हो क्योंकि आपने बोलना सीखा। तो इसका मतलब ही ये हो गया कि स्पीच के साथ जानने का अधिकार भी जुड़ा हुआ है। भाई बोलोगे तो तभी जब जानोगे, और जानोगे कहां से? कान में आएगा, दिमाग में आएगा। तो इसलिए कहा कि बोलना ही बोलना नहीं, जानना आएगा तो बोलना आएगा। एक मान लो जैसे गूंगा आदमी है, गूंगा कहते ना, गूंगा ऐसा बोला नहीं जाता, वो गूंगा नहीं, बहरा पहले है। क्या है? बहरा होगा तभी गूंगा होगा, क्योंकि उसके कानों में जा नहीं रही आवाज, तो वो समझ ही नहीं पा रहा, इसलिए बोल नहीं रहा। जैसे कई बार स्टूडेंट सोचते हैं सर हम अंग्रेजी नहीं सीख पाते हैं। अंग्रेजी सीखोगे सिर्फ तब, अंग्रेजी कब सीखोगे? जब अंग्रेजी सुनोगे, और यह सुनते नहीं हो ना तो सीख नहीं सकते। समस्या ये है, अरे कुछ नहीं है तो आधा घंटा कम समझ में आ रहा है ना, धीमे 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 समझोगे तो फिर बोल सकते हो। ऐसे ही लॉ में इतना ज्यादा सुनोगे तो फिर लिखोगे, फिर बोलोगे, तो सुनाने वाला तो चाहिए कोई। स्टूडेंट कहें सेल्फ स्टडी कर रहा है, सेल्फ स्टडी क्या कर रहा है, तो सुन तो रहा नहीं है। तो 95 96, तो 95 में कह रहा है कि जितने भी पब्लिकेशंस हैं freedom of speech and expression से जुड़े हुए हैं, तो क्या हो गया, इंपॉर्टेंट हो गया। तो ये हर एक के पास नहीं है। जैसे आपने देखा किसका पब्लिकेशंस, उसका डाक तार का 92 में किसको दी पावर, कुछ ही लोगों को दी। ऐसे ही सर्च वारंट यहाँ पर पब्लिकेशन और इनके संबंध में है ना, तो यहाँ लिमिटेड कर दिया। तो यार सर्च वारंट से इन प्रतियों को, इनको अखबारों को, इनको किसी भी पब्लिकेशन को जब्त किया गया है, तो उसके लिए प्रोसीजर दे रखा है 95 और 96 में। तो यहाँ पे ये पावर दे रखी है 95 में स्टेट की गवर्नमेंट को। अभी तो नीचे नीचे हो रहा था, मजिस्ट्रेट कर रहा था, डीएम था, एसडीएम था, यहाँ पे पावर किसको है? स्टेट गवर्नमेंट को। फिर सब इंस्पेक्टर या मजिस्ट्रेट इनको कर सकते हैं, जैसे मान लो कहीं अश्लील वस्तुएं हैं, कैसे, ये सब आती हैं इसमें।
फिर पता क्या होता है, जैसे आपने कर लिया, जब्त कर लिया, जो भी पब्लिकेशन जब्त कर लिया, फिर 2 महीने के भीतर भीतर, कितने महीने के भीतर भीतर जो कार्रवाई स्टेट गवर्नमेंट ने या उसके अधिकारियों ने की है ना, तो 2 महीने के अंदर अंदर वो कार्रवाई को चैलेंज किया जा सकता है लार्जर बेंच के सामने। किस बेंच के सामने? लार्जर बेंच का मतलब समझते हो? Single bench, division bench, division में 2, सिंगल में 1, लार्जर में 3, कॉन्स्टिट्यूशनल में 5
टोटल कितनी
है?
टोटल बेंच कितनी है, मतलब
उसके बाद फुल बेंच। टोटल बेंच कहाँ है बता दो ना। एक जज सुनना है, देखो एक जज सुनना है तो भी उसे बेंच ही माना जाएगा। एक सुनेगा तो उसको बोलते हैं सिंगल बेंच, एकल पीठ। दो सुनते हैं तो उसको बोलते हैं खंडपीठ। हिंदी में क्या बोलते हैं? खंडपीठ। दो जज सुनते हैं उसको क्या बोलते हैं? खंडपीठ। तीन जज सुनते हैं तो उसे बोलते हैं बृहत्तर पीठ। पांच जज सुनते हैं तो उसे बोलते हैं संवैधानिक पीठ। और समस्त जज होते हैं तो उसको फुल बेंच बोलते हैं। अब कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच 5 से शुरू होती है, 5 की हो सकती है, 7 की हो सकती है, 11 की हो सकती है, 9 की हो सकती है, 13 की हो सकती है। अब जैसे केशवानंद भारती का जो केस था उसमें तो बेंच बहुत बड़ी थी। अभी ये जो बॉन्ड वाला जो मामला दिया इसमें 7 जज बैठे थे एक साथ, 7 जजेस बेंच थी। बड़ी बेंच सिर्फ इसलिए बनाते हैं क्योंकि उससे नीचे की बेंच उसे फिर कभी चैलेंज नहीं होगा। केशवानंद भारती वाले केस को हटाने के लिए फिर आपको बेंच किसने की लानी, 13 जजेस की बेंच थी वो, 13 जज एक साथ बैठ के फैसला किया। आजकल तो सुप्रीम कोर्ट नहीं भी जाते हो ना तो आजकल मोबाइल पे आ जाता है सब, कई बड़े मैटर्स तो रिकॉर्ड होते हैं, लाइव चलता है। और एक जज जो सीनियर होता है वो उस बेंच का हेड कर रहा होता है, अध्यक्षता होती है एक बेंच एक अधिकारी की, उसकी अध्यक्षता में।
तो क्या समझ में आया 95 96 में आपको कि पब्लिकेशन के मामले में स्टेट गवर्नमेंट या कोई मजिस्ट्रेट या सब इंस्पेक्टर से ऊपर की पंक्ति का कोई भी अधिकारी इनको जब्त कर सकता है। और 96 में ये कह दिया कि 2 महीने के भीतर भीतर उस मामले को चैलेंज भी किया जा सकता है, और किसके कौन सुनेगी, एक लार्जर बेंच उसको सुनेगी। पढ़ लिया। अब एक नेक्स्ट है, देखो इन बंच के तौर पे ध्यान रखना आप लोग इनको। ऐसे ही एक सेक्शन है 97 98, सेक्शन 97 97 और 98, इनको भी एक साथ ही याद रखो। 98 क्या है कि 97 में तो कह रहा है कि किसी भी व्यक्ति को कन्फाइन कर रखा है ना, सदोष परिरुद्ध कर रखा है, कौन सा उसको बोलते हैं कन्फाइनमेंट कर रखा है। मान लो हमने यहाँ किसी को बैठा रखा है, तो कोई भी आदमी, जैसे आपने देखा ना गुंडे हैं, भाई पैसे दे नहीं तो मैं तेरे को बैठा लिया, घर पे बैठा रखा है या कहीं पे बैठा रखा है, अपने वहां ले गए, उठा के ले गए, फार्म हाउस पे उठा ले गए। तो ऐसे व्यक्ति को जहां भी संदेह हो कि यहाँ पे बैठा रखा है, और ध्यान रखना ये उनके लिए भी है। आपने देखा था ना कि सचिन पायलट और उनकी टीम यहां से जाके हरियाणा में बैठ गई थी, अपने स्टेट में क्यों नहीं बैठी थी, पर वो हरियाणा में भी जाके कर सकती है। तो जैसे ही पता चलता है किसी भी व्यक्ति को कन्फाइन कर रखा है, तो पुलिस क्या करेगी, वहां जाके उसको तलाशी कर लेगी। और तलाशी वारंट कौन जारी करेगा, मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास कर देगा, एसडीएम कर देगा, एडीएम कर देगा, डीएम कर देगा। इनको ये पावर दे रखी है। और यही पावर देखो यहाँ पे 18 साल से कम की है और या कोई स्त्री है ना, उसके लिए, स्त्री के लिए स्पेशल, और 18 साल से कम की कोई बालिका है उनके लिए सेक्शन 98 है। तो 97, और इनको बोलते हैं मिनी हेबियस कॉर्पस। क्या बोलते हैं? Mini habeas corpus. ये पावर मजिस्ट्रेट के पास है। आप देखो मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास के पास भी पावर है, ये एसडीएम के पास भी है, एडीएम वो डीएम के पास भी है। समझ में आ गया? बस इतनी इतनी सी बात है, जितना मैं बता रहा हूँ इतनी इतनी सी बात याद रख लो, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा।
अब यहाँ आपने क्या देखा, दो दो के बंच में आ रहे हैं सारे सेक्शन। पढ़ डालो इसको, दोनों सेक्शन को, 97 98 पढ़ लिया। अब देखो ये जो वारंट है ना, अभी जो हम पढ़ रहे थे तलाशी, ये सब सारे वारंट हमने किस किस के देखे। एक अब देखो दोबारा से थोड़ा अपने दिमाग में रखो। सबसे पहले तो आपने पढ़ा था 91, 91 में क्या पढ़ा, कोई भी डॉक्यूमेंट कोई भी चीज पेश करने के लिए था। 92 पढ़ा भाई, ये पढ़ा आपने जितने भी डाक और तार विभाग में जितने भी कोई चीजें जा रही हैं पोस्टल मटेरियल, उनके लिए पढ़ा है ना। फिर 93 और 93 किसके लिए पढ़ा है, तलाशी वारंट था, सर्च वारंट 93। और 94 है, हाँ, कोई स्टोलन प्रॉपर्टी है, कोई कूट रचित दस्तावेज है, इस तरह की चीजें हैं 94 में। फिर 95, 95 96 एक साथ बोला था कि 95 और 96 एक साथ, और फिर 97 98 एक साथ बोला था मैंने। अब पता है 99 सिर्फ एक बात है कि तलाशी वारंट कौन करेगा, तो कोई वैसे पुलिस करती है, पुलिस के अलावा किसी भी व्यक्ति को दे सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक सेक्शन है जो आपको थोड़ा याद रखना चाहिए, 99 इंपॉर्टेंट नहीं है। 100 भी ये क्या बताता है कि तलाशी होगी कैसे, तरीका क्या होगा तलाशी का। तलाशी का तरीका ये होगा कि जब भी तलाशी लेने जाएंगे तो पहली बात तो आजकल तो क्या कर दिया, अगर तलाशी लेते हैं ना तो उसकी वीडियोग्राफी चलती रहेगी, वीडियो करो। दूसरा इसमें नियम क्या दे रखा है, जब भी तलाशी ली जाए, तलाशी लेते वक्त वहां पहले क्या क्या तलाश कर रहे हैं, वहां दो आदमी, कौन से, पड़ोस के आसपास के दो आदमियों लेते हैं, दो विटनेस होते हैं, वो उनको रखेंगे साथ में, और साथ में जो भी तलाशी में आपको मिला उसकी पूरी की सर्च मेमो बनाएंगे। क्या बनाएंगे? Search memo. Search memo में लिखेंगे क्या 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 ये चीजें, उससे भी साइन कराएंगे, घर वाले से भी साइन कराएंगे, और इसके अलावा उन लोगों से भी साइन कराएंगे। मान लो पड़ोस से कोई इतना खूंखार आदमी नहीं मिले, पड़ोस के आदमी दूसरी जगह के भी आदमी आ सकते हैं, पर कोशिश की जाए पहले पड़ोस वाले होने चाहिए। क्या होने चाहिए? पड़ोस वाले होने चाहिए, ठीक।
और मान लो कोई महिला है, पर्दानसीन महिला है, मतलब सामान्य तौर पर उनके सामने नहीं आती, उससे कहेंगे भाई तुम हट जाओ यहाँ से। आपने देखा था ना, एक सेक्शन पढ़ा था आप लोगों ने, 47 पढ़ा था ना, 47 भी तो पढ़ा था, तो वहां भी आपने ये सर्च पढ़ी थी, तो वहां कौन सी किस स्थिति में हो रही थी और अब कभी कैसे हो रही है? यहाँ सर्च वारंट से है, यहाँ सर्च वारंट से जब सर्च होती है तो सेक्शन 100 वहां भी लिख दिया था, सेक्शन 100 के प्रोविजन लागू होंगे। तरीका यही रहेगा सेक्शन 100 में जो दे रखा है। और सर्च मेमो का एक कॉपी उसी को दे देंगे और एक कॉपी कोर्ट में पेश करेंगे, ठीक है। और डालो एक बार 100 को पढ़ लो, ठीक है। अब प्रश्न आता है जो 100 में कही उसी बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ा, क्या ज्यूरिडिक्शन से बाहर के लिए भी ऐसे वारंट जारी किया जा सकता है? ज्यूरिडिक्शन से बाहर भी तलाशी हो सकती है? हाँ हो सकती है। तो 100 को और 101 को एक साथ पढ़ो, सिर्फ इतना अंतर है, वो ज्यूरिडिक्शन के 100 के प्रोविजन तो चाहे वो बाहर कर लो चाहे यहाँ कर लो, एक ही बात है। बाहर करते हैं ना, बाहर करते हैं या यहां भी करेंगे तो क्या होता है कि जो भी तलाशी में आपने लिया वो सब मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है, सबको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। लेकिन जैसे मान लो कोई ऐसा है पेरिसेबल थिंग है, जैसे कुछ ऐसी चीजें खराब हो जाएंगी एक दिन में दो दिन में, तो उन सब चीजों को बेच के उसका पैसा रखना होता है, बताना पड़ता है कि साहब ये पेरिसेबल थिंग थी और हमने इसको बेच दिया और इतने में बिकी और इतने पैसे इसकी खत्म। तो बियॉन्ड the jurisdiction भी कर सकते हैं और सबकी चीजों की किसको पेश करनी पड़ती है, संबंधित मजिस्ट्रेट को। जैसे आदमी अरेस्ट आदमी को पेश करते हैं ना, ऐसे ही 101 में ये कह रखा है कि वैसी चीजों को भी आपको पेश करना है, ऐसा नहीं थाने में ले जाके रख दिया। हाँ ऐसी कोई चीज है, जैसे मान लो ट्रक पर कहीं जब्त किया, कोई ऐसी चीज है तो ट्रक को कोर्ट में कैसे लेके जाओगे? जैसे कुछ मामलों में जैसे गाय भैंस जब्त की गई तो गाय भैंसों को कोर्ट में ऊपर चढ़ा के कैसे लेके जाओगे? तो उनको कह देते हैं कि सर ये हम फोटो ले आए, क्या कर देंगे, फोटो ले आए, फोटो पेश कर देते हैं। और कई बार जज नीचे आकर देखता है, मान लो ऊपर कोर्ट ऊपर चल रही तो जाके देखेगा, अच्छा यहाँ ये है। ऐसा नहीं करते कि भाई नहीं देखे। समझ में आ गया सबके? और बाकी इसमें और कोई सेक्शन ऐसा नहीं है जिसे आपको पढ़ना चाहिए, जस्ट आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। 102 में जो लावारिस वस्तुएं पड़ी हुई होती है ना, उनके लिए लावारिस वस्तुएं जो भी पड़ी हुई होती हैं उनको अवग्रहण कर ले। जैसे पुलिस को फोन किया आपने देखा तो वो 102 में जब्त करता है।
जो भी लावारिस वस्तु है। देखो एक चीज समझ के रखना, जब आपको कोई आंसर नहीं आ रहा है ना, उसका आंसर कॉमन सेंस से देने की कोशिश करना। कॉमन सेंस से भी सही आंसर आएगा, क्योंकि जो आप सोचते हो ना लगभग वही चीजें हैं। बोलो बोलो,
Good afternoon sir.
हाँ बताओ।
सर जो सर्च होती है वो IT raid में और इसमें सेम ही होती है? जो सर्च होती है वो IT raid में और इसमें सेम होती है, नॉर्मल सर्च?
हाँ हाँ, वही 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 है सारा, कोई अलग नहीं है,
ओके.
सारा वही है।
तो IT raid में तो ऑफिसर्स अपने तीन लोगों के नाम पूछते हैं कि आप अपने तीन लोगों के नाम बता दो, हम उनको बुलाएंगे।
नहीं, वो इसलिए पूछते हैं, इसमें भी है ना कि घर परिवार का जो मुखिया है, भाई घर परिवार का मुखिया है, एक आदमी गलत बोल सकता है, वो कहेगा जी नहीं ऐसा नहीं था ऐसा था, तो मान लो वहां तीन रख लिए, तो इसलिए कोई तो अलग बोलेगा, तो इसलिए तीन नाम देने की बात कही है।
Okay.
Section 100 के प्रोविजन ही लागू होते हैं।
Okay sir.
देखो क्या है कि दूसरे जो एक्ट हैं, जैसे आपने IT act की बात की या कोई और ईडी की बात की, तो उन एक्ट्स में भी क्या दे रखा है, प्रोविजन दे रखे हैं कि इस इस तरह करोगे, लेकिन वहां लिख दिया कि सीआरपीसी की धारा 100 के अंतर्गत, तो वहां उनके साथ रीड विद हो जाती है सेक्शन। नहीं, इसमें जो सेक्शन है ना, मैं बता देता हूँ जिन पे आने की कोई संभावना नहीं है। इसमें देखो कौन कौन से सेक्शन है जो बच रहे हैं जिन पे आने की संभावना है। हाँ, एक 106 है। वैसे तो मैं ओरल अभी बता सकता हूँ 10 मिनट में सारे को पूरे को। 106 पे आ सकता है। 107, 8, 9, 10 आपसे पूछने की कोई संभावना नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी इतनी सारी चीजें हैं, ऑलरेडी इतनी मेंस में कहीं संभावना है, प्री में नहीं आएगा। फिर इसमें 125 पे आपसे क्वेश्चन पूछेगा वो, उसमें आने की संभावना है। 125 से लेके 128 तक के सेक्शन है। 125 में भरण पोषण वाले जो केसेस लगते हैं वो सब मजिस्ट्रेट के सामने ही लगते हैं, मेंटेनेंस के जो केसेस लगते हैं, तो उसमें तो सिर्फ इतना सा है कि जो अपर्याप्त साधनों वाली कोई महिला है, बच्चे हैं, माता पिता हैं, वो माता पिता हैं तो अपने पुत्र पुत्री से मांग सकते हैं, महिला है तो अपने पति से मांग सकती है, बच्चे हैं तो अपने माता पिता से मेंटेनेंस मांग सकते हैं। बच्चे हैं तो जब तक कि वो 18 साल के नहीं हो जाते तब तक अपने मेंटेनेंस मांग सकते हैं, भाई मेरे को पढ़ाई कर रहा हूँ, मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ, 18 साल तक के को बच्चों को माता पिता से भी मांगने का अधिकार है। मान लो कोई बच्चा ऐसा है, मंद बुद्धि है, विकृत चित्त है, तो उसके बिहाफ पे या उसे पूरी लाइफ अपने माता पिता से मेंटेनेंस मांगने का अधिकार है। पत्नी है तो पत्नी अपर्याप्त साधनों वाली होनी चाहिए। मान लो पत्नी खुद भी एडवोकेट है, पति से ज्यादा कमाती है तो उसे नहीं मिलेगा मेंटेनेंस। बहुत सारी लेडीज लगा देती हैं। अब एक लेडीज आई मेरे पास, सर मेरे को मेंटेनेंस लेना है। मैंने कहा क्या कर रही हो आप, केस कर रखा है उसने कि मैं तो डॉक्टर हूं। मैंने कहा हूं डॉक्टर? डॉक्टर तो अमेरिका में हूं। कितने रुपए मिलते हैं? अब पैसे तो बहुत मिलते हैं। तो उसने लगा रखा है। बोले मेरी खारिज कर दी। मैंने कहा देखो, मैंने कहा आप पढ़ी लिखी हो, डॉक्टर हो, देखो यहां पढ़ो क्या लिखा है, the wife who does not have या इनसफिशिएंट मीन्स। कौन से मीन्स? इनसफिशिएंट। सफिशिएंट मीन्स वाले को नहीं मिलता मेंटेनेंस बाबा। माता पिता भी मांग सकते हैं। माता पिता, अब जैसे एक आदमी की एक लड़की ही थी, लड़की डॉक्टर हो गई, हस्बैंड के चली गई, उसने केस किया, बोले मैं तो लड़की हूँ, लड़की से थोड़े मांग सकते हैं। एक लड़की और एक लड़का दोनों थे, लड़की डॉक्टर थी, पिता ने लड़की के ऊपर केस किया, बोले मेरे को मेंटेनेंस दे। बोले मैं थोड़ी, तुम्हारा बेटा है बेटे से लो। बोले ना, बेटा बेटी का चक्कर नहीं है यहाँ पे, माता पिता दोनों से मांग सकते हैं, उनके लाले पड़ रहे हैं तो। अभी तो देखो वो एक्ट आपके सिलेबस में नहीं है, वहां पे मेंटेनेंस की बहुत बड़ी व्यवस्था की है। ससुर से मांग सकते हैं, जेठ से मांग सकते हैं, देवर से मांग सकते हैं, कोई दादा दादी है घर में तो वो मांग सकता है, रिलेशन में ही है तो वो मांग सकता है। उसमें बहुत सारी बातें हैं और वो आपके सिलेबस में ही नहीं हट गया, पहले सिलेबस में था सारा। और ये देना जरूरी है, यदि नहीं देता है ना, अब ये स्टेटस के अनुसार देना है, लेकिन वो वाली महिला नहीं मांग सकती, सन्यासिन हो गई है, उन्होंने कहा अब तेरे को क्या लेना देना, या बॉयफ्रेंड बना रखा है, मतलब जारता में रह रही है, अडल्ट्री में है, तो उसको भी नहीं मिलेगा। तो इसकी लिंक कुछ चीजें हैं जिन्होंने नहीं मिलेगा। और यदि कोई आदमी जिसे ऑर्डर दे दिया कोर्ट ने कि भाई आपको मेंटेनेंस देना है और फिर भी नहीं दे रहा है, फिर भी नहीं दे रहा है, तो हर एक चूक पर एक 30 दिन की सजा है। हर एक चूक पर हर बार 30 दिन सजा जेल में रहना पड़ेगा उसको। अब ये डिपेंड करता है स्टेटस पे कि आपका स्टेटस क्या है, और इसकी अपील सेशन कोर्ट में होगी। अपील कहाँ होगी? सेशन कोर्ट में होगी। ये 125 से 128 तक के प्रोविजन है जो आपके काम आ सकते हैं। फिर ये 129 और ये नहीं आएंगे, ये सब एग्जीक्यूटिव पावर्स हैं। 145 तक के, 146, 147 तक के ये नहीं आएंगे। फिर 149 से 153 तक वो क्या है कि ये जो पुलिस है ना, पुलिस के पास भी ये पावर है। जैसे एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट की बताया था ना, क्या प्रिवेंशन पावर है, प्रिवेंटिव पावर्स है, तो पुलिस के पास भी ये पावर है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए वो अपनी पूरी शक्ति लगा दे। कहीं पे हो रहा है कि लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन नहीं हो रहा है तो कर देते हैं ना, कभी आपने देखा होगा पुलिस आ जाती है, पुलिस आती है, दोनों पार्टियों सबको पकड़ ले जाती है शांति भंग में। वो सेक्शन 151 है CrPC। और कल हम नया एक्ट शुरू करेंगे तो एविडेंस एक्ट, वो भी आपको राजस्थली के नोट से ही तैयार करना है, नोट से ही पढ़ना है। एविडेंस एक्ट में क्या है, 3 हिस्से हैं, खैर कल ही बताऊंगा आपको फिर।